hello friends, मैं संध्या स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल Sandhya Silai Designs पर। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग हूक लगाना और हुक आई बनाना सीखने वाले हैं। तो हम लोगों ने इस blouse की पूरी सिलाई और कटिंग सीख लिया है। अब हम लोगों को इसमें हूक और आई बनाना सीखना है। तो अगर आपने हमारी वो वीडियो नहीं देखा है तो मैं सारी वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। तो जैसे कि मैंने इसको तीन से चार वीडियोस में कंप्लीट किया है blouse को, तो सारी वीडियो की मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, तो वहाँ से आप एक एक करके देख सकते हो। तो देखो, इस तरह से हमको अपना blouse रखना है, ठीक है। और या इस वाली पट्टी में हमें हूक लगाना है और नीचे वाली पट्टी में आई बनानी है। तो क्या करेंगे, इसको ऐसे रखेंगे और रखने के बाद इसको हम ऐसे मोड़ लेंगे। ये हमारी है हूक पट्टी और ये है आई पट्टी। ऐसे हमने मोड़ लिया और यहाँ पे हमको हूक लगाना है। तो जहाँ जहाँ पे हमें हूक लगाना है वहाँ वहाँ पे हम ऐसे निशान लगा लेंगे। तो एक ये हूक हो गया, एक ये हूक हो गया और एक नीचे लगाएंगे तो दूसरा ये हो गया। एक हम यहाँ पे लगाएंगे और एक बीच में लगाएंगे। तो यहाँ पे मैं पांच हूक लगा रही हूँ, आप यहाँ पे छह हूक भी लगा सकते हो अगर ज़्यादा पास पास में रखना है, ठीक है। तो इस तरह से ये मैंने पांच निशान लगा दिया है। अब इन्हीं निशानों को हम इस तरह से इसके ऊपर रख लेंगे और ऐसे रखने के बाद यहाँ पे हम चाक को छाप लेंगे। तो यहाँ पे हल्का हल्का सा आ गया है, आपको यहाँ पे वीडियो पे नहीं दिख रहा होगा, लेकिन यहाँ पे जब आप करोगे ना तो आपको समझ आएगा। अब हमको यहाँ पे इस तरह से निशान लगा लेना है, उसी चौक के ऊपर ऐसे निशान लगा लेना है लंबे लंबे। तो ये हमने निशान लगा लिया। इधर हमारे हूक लगेंगे, इधर हुक आई बनेगी। अब हम ले लेंगे हूक। तो हूक हमें पांच लेना है, जैसे मैंने यहाँ पे पांच निशान लगाया है। और हमें सुई में धागा डाल लेना है सेम कलर का blouse के, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने चार लेयर में धागा लेके रखा है, ये देखो, ये मैंने यहाँ पे चार लेयर में धागा लिया है। तो आपको भी यहाँ पे चार लेयर में ले लोगे ना तो आसान जल्दी लग जाएगा हमारा हूक। अगर दो लेयर में लोगे तो मजबूती कम आएगी और लेट भी लगेगा हमें, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, ये हमने हूक लिया और हूक लेने के बाद बस हम क्या करेंगे, इस तरह से ऐसे रखेंगे और यहाँ पे रखने के बाद इस तरह से इसको अच्छे से टक कर देंगे, यानी कि यहाँ पे हम इसे अच्छे से पक्का कर लेंगे। तो एक ये हमने एक होल के अंदर डाला है और एक होल पे ही हमें तीन से चार बार यहाँ पे सिलाई लगा लेनी है। और सेम ऐसे ही हमें दूसरे वाले पे भी तीन से चार बार सिलाई लगा लेनी है। तो देखो, ये हमारा एक साइड, ये दोनों होल पे हमारी सिलाई लग गई है। अब हम क्या करेंगे, इसी होल से इस तरह से सुई निकाल लेंगे थोड़ा सा दूरी से। और ये जो हमारा आगे की साइड है ना, ये हमारा हूक का जो मुंह है ना, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इस तरह से इसको भी टक कर लेंगे। तो यहाँ पे भी हम तीन से चार बार टक कर देंगे, अच्छे से पक्का कर लेंगे।
तो फ्रेंड्स देखो, इस तरह से ये हमारा हुक लग के कंप्लीट हो गया है। जैसे हमने इसको लगाया सेम ऐसे ही अब हम सारे हुक लगा लेंगे। तो बस सेम ऐसे ही हमको धागा लेना है चार लेयर में और नीचे गांठ लगा लेनी है और बाकी के सारे हुक कंप्लीट कर लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से ये हमने सारे हुक लगा लिया है। जैसे हमने ये वाला हुक लगाया है, सेम वैसे ही हमने ये सारे हुक लगाए हैं। अब हुक लगाने के बाद हमको हुक आई बनानी होगी। तो इसके लिए क्या करेंगे, हम सुई में चार लेयर में ही धागा डालेंगे, जैसे कि हमने हुक लगाने में डाला है। तो चार लेयर में धागा लेने के बाद अब हम क्या करेंगे, ये जैसे हमने निशान लगाया ना, तो नीचे से हम इस तरह से खुल उल्टे साइड से ऐसे हम अपनी सुई को डालेंगे और ऊपर की तरफ पूरी खींच लेंगे धागे को। तो देखो ये धागा हमने पूरा खींच लिया है। अब हम दूसरे साइड से इस तरह से अपनी सुई को डालेंगे। तो यहाँ पे हमें ज़्यादा नहीं छोड़ना है गैप, आप देख सकते हो सिर्फ मैंने इतना गैप छोड़ा है। जैसे कि आप ऐसे उंगली रखोगे तो बीच में हमारी उंगली आ जाए, बस इससे ज़्यादा नहीं करना है। और बस अंदर की तरफ अब पूरा धागा हम नीचे की तरफ खींच लेंगे। अब फिर से हम इधर वाले साइड से, इधर वाले से फिर ऊपर की तरफ धागा को खींचेंगे और फिर नीचे को कर देंगे। अब इतना फिर से नीचे को खींच लेना है। तो देखो यहाँ पे हमारे हमने चार लेयर पे धागा लिया, दो बार हमने यहाँ पे अपने धागे डाल दिया तो आठ लेयर में हो गए। बस अब हमें यहाँ पे सिर्फ आठ लेयर में धागा रखना है और फिर से अब हम सुई को ऊपर की साइड निकाल लेंगे इस तरह से। अब निकालने के बाद यहाँ पे हमें आई बनानी है। तो आई कैसे बनाएंगे, देखो इस तरह से आपको धागे को ऐसे करना है और इस ऐसे करने के बाद ये जो धागा है ना, इसको हम अंगूठे से ऐसे पकड़ लेंगे और पकड़ के रखने के बाद फिर ये सुई को हम उल्टी साइड से इस तरह से अंदर डालेंगे अपने आठों धागे के अंदर और फिर हम इसको ऐसे बिल्कुल साइड में गांठ लगाएंगे यहाँ पे। तो ऐसे ही हमको यहाँ पे पूरे में गांठ लगाते चले जाना है। मैं आपको यहाँ पे जूम करके दिखा रही हूँ, आपको समझ में आ रहा होगा। देखो इस तरह से। तो बस ऐसे ही हमको सारे जितना हमने लंबा धागा लिया है ना, पूरे धागे में हमें यहाँ पे गांठ लगा देना है। तो यहाँ पे आपको चार लेयर में लेना है। इससे क्या होगा, हमारा आई जो है ना बहुत मजबूत बन के तैयार होगा। तो इस तरह से आपको यहाँ पे पूरे में सिलाई लगानी है। तो ये देखिए ये हमारी एक आई कंप्लीट हो गई है बनके। अब हम पीछे की साइड ऐसे अपने धागे को निकालेंगे और निकालने के बाद अब हम यहाँ पे गांठ लगा देंगे और गांठ लगाने के बाद धागे को कट कर देंगे।
तो देखो इस तरह से ये हमारा आई कंप्लीट हो गया है बनके। इस तरह से हमें अपना आई बनाना होता है। अब हम क्या करेंगे, सेम ऐसे ही हम इन पांचों निशानों पे आई बना लेंगे, जैसे हमने ये वाला आई बनाया है। तो यहाँ पे मैं बना लेती हूँ। तो फ्रेंड्स देखो इस तरह से हमने बाकी के बचे हुए चार आई भी कंप्लीट कर लिया है, जैसे हमने ये वाला आई कंप्लीट किया है। तो मैं एक बार आपको पास से दिखा देती हूँ। ये देखिए ये हमारे आई कंप्लीट हो गए हैं। तो इस तरह से हमें हूक और आई बनाना होता है। I hope आपको समझ में आ गया होगा। अगर समझ में नहीं आया है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बता देना कि आपको कहाँ पे समझ में नहीं आया है। मैं आपको अगली वीडियो में या फिर आपको कमेंट पे ही बता दूँगी, ठीक है। तो इस तरह से ये हमें अपना blouse कंप्लीट करना होता है। अब हमारा पूरा blouse ये वाला कंप्लीट हो गया है, बस इसमें हमें प्रेस कर लेना है। तो प्रेस किस तरह से करते हैं इसका मैंने वीडियो बनाया है, तो मैं उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, तो वहाँ से देख लेना। मैं इसमें प्रेस करके नहीं दिखाऊंगी, तो आपको इसमें प्रेस ज़रूर करना है। प्रेस करने से हमारी सिलाई में बहुत अच्छी फिनिशिंग दिखने लगती है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे हमारा उठा उठा कपड़ा है, जब हम यहाँ पे प्रेस कर देंगे तो फिर ये हमारा blouse देखने में बहुत सुंदर लगने लगता है। और अगर हम कस्टमर को प्रेस करके देते हैं ना, तो फिर हमारे blouse में अच्छी फिनिशिंग दिखती है, तो उनको भी कस्टमर को देखने में अच्छा लगता है, तो उन्हें भी लगता है कि हाँ हमारे blouse में अच्छी सिलाई की गई है, अच्छी फिनिशिंग आई है। तो इस तरह से आपको पूरा काम निपटाना है। इसके बाद आपको अपना पूरा blouse कंप्लीट करना है। तो इस तरह से हमारा पूरा blouse कंप्लीट होता है। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो अगली वीडियो में हम लोग अब यहाँ पे जो हमारा बेल्ट वाला blouse होता है ना, वो वाला blouse सीखेंगे, यानी कि ये बेल्ट blouse हमें कैसे बनाना है ये हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखने वाले हैं। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पे हमारे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि मैं आप लोगों को ऐसे ही वीडियो लाती रहूँगी आगे भी और बहुत कुछ आपको सीखने को मिलने वाला है। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.